हेलो एवरिवन वेल्कुम वैक सिंधिर एंवार्मेंटल साइंस क्या प्रिपिएस लेग्जर में हम लोगों ने डि्सक्स किया था एंवार्मेंटल साइंस की इंट्रोडक्शन इंटरॉट्ट्री पार्ट दिंोर्डा terrorist का वैं डेफिनिशन्स डिसकस करी थी जो मैं आज द्वारा से एक्स्पेन कर देता हूं ठीक है उसके बाद आज हम पढ़ेंगे मेन कॉंपोनेंट्स ऑफ एंवार्मेंट एट्मॉस्फियर हाइड्रोस्पियर लीटोस्पियर और बायोस्पियर के बारे में ठीक है तो थोड़ा संक्सराउ डीक छाएं पर लिसके चाहित नियुकर और इस कि चार तरफंट्स ऑपास जो भी चीज़े वह क्या एंवार्मेंट्स अब अगर हम कहीं हें किसी हीडियरills में लीटोस्पियर भवा ग्सपियर हमने बाद करें हाईड्रोस्पियर की चाहिए हम बात करें लीटोस किसे में उनकलूध है एंवार्मेंट में उनकलूध है तो वही चीज यहां पर हमने डिसकस करें दब वर्च environment is derived from the French word and Warner which means around surround study how human interact with environment चाहिए किस तरीके से इंवार्मेंट से इंट्रेक्ट हो रहा है वह यहां पर हम discuss कर रहे है, environment can be defined all social, economical, physical, chemical factors that surround man, ठीक है, हमारे चारो तरफ जो भी factors, जिसका effect हमारे उपर पड़ता है, ठीक है, जिसका effect हमारे environment पे पड़ता है, ओके, तो वो यहाँ पे हम discuss कर रहे है, environment can be defined all social, economical, physical, chemical factors that surround man, that is environment, abiotic and biotic component around man, ठीक है, हमारे चारो तरफ जो भी biotic component है, जो भी abiotic component है, वो भी क्या है, हमारे environment का ही part है, ठीक है, biotic and abiotic, जैसा कि मैंने previous lecture में भी बताया आप लोगों को, living, non-living things which surround us, that is, a part of our environment, okay, okay, start, atmosphere, atmosphere, the atmosphere imply the protective blanket of gases surround the earth, ठीक है, हमारी धर्ती, जो भी earth है, earth के चारो और जो gases, जो भी gases का जो blanket बना हुआ है, वो किस में आता है, हमारे atmosphere में आता है, ठीक है, अगर हम बात करें layer की, तो आपने अगर सुन, वैसे तो आप लोगों में पढ़ा ही होगा, general basic concept है, ठीक है, तो जो layers हैं, वहाँ पे भी बहुत सारी gases फैले हुई है, तो किस तरीके से उन gases की जो blanket बनी हुई है, वो भी क्या है, हमारे atmosphere का ही part है, ठीक है, तो atmosphere क्या है, atmosphere imply the protective blanket of gases, जो हमें क्या कर रही है, प्रोटेक्ट कर रही है, किस से other harmful rays, जो भी आ रही है उन से, ठीक है, और जो हमारे धर्टी के, जो हमारी earth के आसपास है, तो वो क्या है हमारा atmosphere है, second यहाँ पर हम बात कर रहे हैं किस की, hydrosphere की, the hydrosphere comprise all types of water resources, ocean, seas, lake, streams, glaciers, and ground water, ठीक है, तो जो hydrosphere है, hydrosphere में हम बात कर रहे हैं, water, the hydrosphere comprise all types of water resources, तो हमारी earth पर जितने भी types के water resources है, है, वो किस में आते हैं, hydrosphere में आते हैं, ठीक है, चाहे हम बात करें किस की, oceans की, lake की बात करें, streams की बात करें, glaciers की बात करें, चाहे हम ground water की बात करें, तो वो भी क्या है हमारे environment का ही part है, जैसे student यहाँ पर हमने first पढ़ा atmosphere, atmosphere, atmosphere हमारे environment का ही पार्ट है, इसमें हम बात कर रहे हैं, बहुत सारे blanket of gases की, जो हमारे हमें protect कर रहे हैं, और साथ के साथ हमारे atmosphere को form कर रहे हैं, ठीक है, उसी तरह के से hydrosphere क्या है, hydrosphere is also connected with environment, the hydrosphere comprise all types of water resources, oceans, seas, lakes, glaciers and ground water, ठीक है, third one is lethal sphere, lethal sphere is the outer matter of solid earth, तो जो हमारी earth के उपर की जो layer है, ठीक है, जो solid air है, जो बहुत सारे concrete, बहुत सारे stones की, अगर हम बात करें या फिर other hard metals की बात करें, उससे बनी हुई है, तो उसको हम lethal sphere बोलते हैं, ठीक है, तो जैसे की crust आपने पढ़ा होगा, तो lethal sphere क्या है, lethal sphere is the outer matter of solid earth, अर्थ की जो उपरी परपटी, जो हम एक तरीके से बोलते हैं, ठीक है, जो बहुत जादा solid metals की बनी होती है, उसको हम बोलते हैं, lethal sphere, next हम बात कर रहे हैं, biosphere की, biosphere indicate the realm of living organism of their interaction with environment, ठीक है, यानि कि biosphere में को आते हैं, living organism और किस तरीके से वो हमारे environment से related हैं, किस तरीके से वो हमारे environment से connected हैं, किस तरीके से वो हमारे environment पे depend करते हैं, तो ये सारे जितने भी living organism हैं, वो under biosphere का आती है, ठीक है, तो वही जिद यहाँ यहां पर mention की गई है, biosphere indicate the realm of living organism and their interaction with environment, atmosphere, lithosphere और hydrosphere, तो यहां पर हम तिन चारो ही चीजों की बात कर रहे हैं, जो हमारे किस से related है, atmosphere से related है, जैसे suppose हम living wings, ठीक है, अब हम living wings की बात करें, तो atmosphere का उसके पूर उसके उपर effect पढ़ता है, hydrosphere का उसके उपर effect पढ़ता है, ठीक है, जो भी changes, modifications होते हैं, कहीं न कहीं, वो सारी चीज़े, जो भी living wings हैं, उनको क्या करती है, influence करती है, तो इसलिए यहां पर mention किया गया है, यहां पर लिखा हुआ है, biosphere indicate the realm of living organism, and their interaction with environment, atmosphere, lithosphere and hydrosphere, तो आज हमने discuss किया, कुछ basic concept किसका, environmental science का, atmosphere के बारे में, hydrosphere के बारे में, lithosphere के बारे में, biosphere के बारे में, ठीक है, तो previous lecture में मैंने आपको कुछ basic concept बताया था, environment का, environment, next lecture में हम continue करेंगे, basic component of environment, इसी lecture को आगे continue करते हुए, आगे हम discuss करेंगे, about systematic study, human interaction with the environment, first thing we will study in next lecture, second one is, a biotic or biotic component around a man, and how they interact to environment, okay, this one also we will study in next video lecture, environment study connect principles from physicals, economical, humanities and social science, address complex environment issues, ठीक है, तो ये सारी चीज़े हम discuss करेंगे, atmosphere, the atmosphere imply the protective blanket of gases surrounding the earth, तो अगर हम बात करें, atmosphere की, तो सबसे ज़्यादा nitrogen हमारे atmosphere में पाही जाती है, ठीक है, जो plants के लिए बहुत ज़्यादा useful है, बहुत ज़्यादा important है, उसके बाद other gases भी पाही जाती है, the atmosphere implies the protective blanket of gases around the earth, hydrosphere, the hydrosphere comprise all types of water resources, ocean, lake, stream, glacier and groundwater, third one is lithosphere, lithosphere is the outer metal of the solid earth, okay, next one is biosphere, biosphere is connected with all these terms, atmosphere, hydrosphere और lithosphere, ठीक है, biosphere में हम जो mainly living organism की बात करते हैं, ठीक है, इतने भी living organism on the earth है, वो biosphere में आते हैं, अब इसमें क्या है, इसमें अलग अलग species हैं, ठीक है, अगर हम किसी एक species पर जाएं, तो उसमें हमें बहुत सारे variations देखने को मिल जाएंगे, ठीक है, तो वो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं, किसमें, biosphere में, biosphere indicate the real living organism and their interaction with environment, environment का हमारे ओपर किस तरीके से effect पढ़ता है, ठीक है, किस तरीके से हम environment को, या environment हमें influence करता है, तो यह सारी तीजे कहीं न कहीं, आपस में क्या है, इंटर रिलेटेड हैं, चाहें हम living organism की environment से बात करें हैं, environment की living organism से बात करें, day to day life में हम जो भी activities को follow करते हैं, कहीं न कहीं, उसका effect हमारे environment पे पढ़ता है, ठीक है, और ऐसी बहुत सारी चीजें हैं, जिसकी वज़े से हमारा environment क्या है, pollute हो रहा है, अब हमें किस तरीके से उन सारी practices को prevent करना है, उन सारी चीजों को रोकना है, ताकि हम अपने environment को proper safe condition में ला सकें, और एक healthy life जी सकें, तो उसके लिए हम बात करेंगे, need of study, environmental science, ठीक है, जो हम next lecture में discuss करेंगे, तो आज इस lecture को हम यहीं पर finish करते हैं, next lecture में हम फिर discuss करेंगे, need of study, environmental science, okay, notes की अगर मैं बात करूँ तो day to day में आपको notes, जो भी मैं यह written notes बना रहा हूँ, यह आपकी photocopy, इसकी copy आपको send करता रहूँगा, आप अपने self notes पर prepare कर लेगे, ताकि exam के time में आपको कोई problem ना हो, और आपके पास proper content हो, और आप अपनी अच्छी preparation कर पाएं, ठीक है, इसी के साथ कुछ reference books के address भी मैं आप लोगों को send करूँगा, ताकि आप जो main books हैं, उनको prefer करें, और अपने notes बनाएं, ठीक है, thank you,